राजकुमारी और मेंधक एक जमाने में बहुत ही बड़ा सामराज्य था वहाँ शूर और प्रामानिक राजा शासन करता था उसकी एक सुन्दर सी बेटी थी राजकुमारी गेंद से खेलने की बहुत ही शौकिन थी इसलिए राजा ने उसके जनम दिन पर उसे सोनी का गेंद उपहार स्वरुप दिया उसे वो गेंद बहुत ही पसंद था इसलिए यदि महल के बाहर भी जाना हो तो वो हमेशा उस गेंद को अपने पास ही रखा करती थी एक गर्मी में शाम की समय राजकुमारी घूमने के लिए उपवन में गई उसने सोने के गेंद को स्वयम के हाथ में ही पकड़ा हुआ था वो वो गेंद जितना उपर हवा में फेक सकती थी उतना फेकती थी और पृत्वी पर गिरने तक ठहरती थी किन्तु उसने वो गेंद बहुत ही उपर फेक दिया इसलिए राजकुमारी को वो गेंद कहा गया ये दिखाई ही नहीं दिया उसने नस्दीक के तालाब में सिर्फ पानी के छड़काओं की पड़ी आवास सुनी अरे नहीं, मुझे विश्वास ही नहीं होता की मेरा सुनी का गेंद खो गया राजकुमारी निराशा के साथ रो पड़ी मैं मेरे पिताजी को कैसे बताओं की उन्होंने जो अनमोल उपहार दिया था वो मुझसे खो गया ऐसा कहकर राजकुमारी बहुत ही रो पड़ी इससे वापस पाने के लिए मैं कोई भी वस्तु दे सकती हूँ अचानक एक मेंधक ने बाहर चलांग लगाई और वो तालाब के एक पत्ते पर बैठ कया तुम क्यूं रो रही हो राजकुमारी उस राजकुमारी ने वो स्वर सुन लिया उसने यहाँ वहाँ देखा कि इंदो उसे कोई भी दिखाई नहीं दिया मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकता हूँ क्या राजकुमारी उसने वो करकश स्वर फिर से सुन लिया उसके बाद उसने देखा कि तालाब के किनारे पर एक मैंधग बेठा हुआ है राजकुमारी, अगर मैं गेंद को तालाब से निकाल के दून तो तुम्हें अच्छा लगेगा मैंधग ने बड़ी सब्भेदा के साथ पूछा हाँ हाँ, बिल्कुल, ये बहुत ही अच्छा होगा राजकुमारी खुशी से कूदने लगी मैं तुम्हें ठेर सारे हीरे दूंगी, मोती दूंगी, तुम जो कहोगे वो करूंगी लेकिन अस मैंधग ने इंकार कर दिया नहीं नहीं, मुझे तुम्हारे हीरे और मोती नहीं चाहिए, मुझे तुम्हारा कोई खजाना भी नहीं चाहिए, उसका मुझे कोई फाइदा नहीं है मैं तुम से चाहता हूँ कि तुम मुझसे प्यार करो मुझे अपने साथ में रखो अपनी धाली से ही खाना खिलाओ और मुझे अपने बिस्तर में ही सुलाओ अगर तुम्हें मनजूर है तो फिर मैं तुम्हारी गेंद तालाब से वापस लाओंगा ये कैसा भयानक विचार है एक में धग मनुष्य जैसा जीवन कैसे जी सकता है राजकुमारी चिंता में पड़ गई ऐसा अश्लील में धग मेरी गेंद कैसे ढूण सकता है इसका मुझे आश्चर्य है और यदि उसने ऐसा किया भी तो मुझसे मिलने के लिए उसे मेरी महल तक आना पड़ेगा जो उसके लिए बहुत दूर है राजकुमारी ने कहा ठीक है ठीक है मैं वच्चन देती हूँ जो कुछ तुमने कहा वो मुझे मन्जूर है सिर्फ मुझे मेरी केंद वापस करो मैं तुम्हारी चपूरी करूंगी राजकुमारी ने निवेदन किया मेंधक ने तालाब में छलांग लगाई और पानी छिड़क गया राजकुमारी बहुत ही बेसबरी से उस तालाब की तरफ देख रही थी चल थी मेंधक ने अपना सर उपर उठा लिया मेरी राजकुमारी ये रही तुम्हारी गेंद उसने ऐसा कहा और तालाब से बाहर आते ही उसने सोनी की गेंद उसकी तरफ फैक दी उसने उसकी पसंद की चीज ले ली और खुशी से महल की तरफ दोटने लगी मेंधक उसे पुकार कर उसे दिये हुए वचन के बारे में याद दिलाने लगा लेकिन वो भूल चुकी थी रुख जाओ राजकुमारी रुख जाओ क्या तुम भूल चुकी हो अपना वचन मुझे अपने साथ लेकर चलो किन्तु वो पीछे मुड़ी ही नहीं अगले ही दिन जब राजकुमारी परिवार के साथ खाना खाने के लिए बैठी थी उस वक्त किसी ने धीरे से दरवाजा खटखटाया राजकुमारी दरवाजे के पास आई और तालाब के मेंड़क को देखकर वो अश्चर हेचकित हो गई क्योंकि उसने स्वयम महल तक पहुचने में जीत हासिल की थी ना राजकुमारी ने चट से दरवाजा पन कर दिया और फिर से टेबल पर जाकर बैठ गई क्या हुआ? तुम इतनी उदास क्यों हो मेरी बच्ची? उसके पिताजी ने कहा लेकिन पिताजी राजकुमारी ने कहा उसे समझ नहीं आ रहा था कि तालाब के पास जो कुछ हुआ उसे कैसे समझाए मेरी चिनम दिन पर आपने दिये हुए गेन के साथ में खेल रही थी राजा ने कुछ देर विचार किया और फिर कहा तुम राजकुमारी हो और राजकुमारी जूठा आश्वासन नहीं दे सकती तुम्हें तुम्हारा वचन पूरा करना होगा राजकुमारी दरवाजा खोलने के लिए गई और मेंधक ने छलांग लगाई और उसके करकश स्वर में कहा सुनो मुझे खाने की मेज तक ले चलो ताकि मैं कुछ खा सकूँ राजकुमारी ने उसके पिताजी की दरव देखा और अनिच्छा से ही उसने उस मेंधक को उठाया और टेबल की तरफ लेकर गई और उसे टेबल पर पिठा दिया उसने ग्रिना से अपना हाथ साफ किया उसके सोने की थाली में मेंधक ने खाना शुरू किया और टप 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 आवाज शुरू कर दी खाना खाने के बाद मेंधक ने फिर से कहा अब मैं बहुत थक गया हूँ मुझे शेयन कक्ष ले चलो और अपने बिस्तर में मुझे लिटाओ मैं कुछ देर आराम करना चाहूँगा राजकुमारी स्वयम के ग्रेना करने लगी मुझे ऐसे कितने दिन जीना होगा इस गंदी चीज से मुझे कब चुटकारा मिलेगा राजकुमारी उसे अपने कमरे की तरफ लेकर गई और उसने उसे सामने ही एक तक ये पर रख दिया दिये हुए वच्चन के अनुसार मेंधक राजकुमारी के आगे सो गया और सुबह होते ही उसने चलांग लगाई और महल से बाहर निकल गया चले जान छूटी उटते ही राजकुमारी ने राहत की सास ली और उसने देखा तो मेंधक चला गया था मैंने उसकी इच्छा पुरी की है अब वो फिर से मुझे नहीं सताएगा किन्तु वो गलत थी क्योंकि शाम को मेंधक फिर से आ गया जिस समय उसने धीरे से दरवाजा खट-खटाने की आवाज सुनी उस समय वो पहले से ही बिस्तर पर थी दूसरे दिन सुबह राजकुमारी जगे और उसने देखा तो मेंधक फिर से आ गया था किन्तु शाम हो गई और फिर से मेंडक ने तीसरी बार दर्वाजा खटखटाया हर दिन मेंडक के साथ सोने से राजकुमारी को ग्रिना आ गई और वो उससे चुटकारा पाने का विचार करने लगी उसके मन में विचार शुरू थे, उसी वक्त वह सो गई जब वह सुभ उठी, तब उस वक्त मेंडक चला गया था और एक भूरी आखो वाला राजकुमार उसे ताक रहा था वो आश्चरे चकित हो गई, किन्तु एक ही रात में ये सब ठीक कैसे हो गया ये उसे समझ नहीं आ रहा था राजकुमार ने उसके शापों की संपूरना दर्दना कहानी उसे बता दी और उसने आगे कहा मैं राजकुमार था और तुम्हारी तरह महल में रहता था लेकिन एक दिन, एक दुष्ट मांत्रिक ने मुझे शाप दिया उसी वजह से मुझे ऐसी राजकुमारी को ढूरना था जिसके साथ मैं तीन दिन रह सकूँ शाप मुक्ति के लिए अब मैं बहुत खुश हूँ कि तुम वही राजकुमारी हो जिसने मुझे तकलीफ से बाहर निकाला अपने जीवन में अधुभूद सुन्दर राजकुमार मिलने पर राजकुमारी बेहत खुश थी जल्दी दोनोंने शादी कर ली और राजकुमारी की पिताजी के महल में दोनों खुशी से रहने लगे समाप्त थम्बलीना एक बार एक स्त्री थी उसे बहुत ही लगता था कि उसे एक छोटा सा बच्चा हो किन्तु ऐसे बच्चे को कहा ढूंडे इसलिए वो एक व्रिद मांत्रिक के पास चली गई और कहा मुझे मेरे छोटे से बच्चे की बहुत ही बेसबरी है ख्रिपे आप मुझे बता सकेंगी कि मैं उसे कहा ढूंडू बहुत ही आसान है ये याओ का बीच तुम्हारे लिए ही है इसे ये गमले में रखो और तुम्हें जो चाहिए वो मिल जाएगा आपका बहुत बहुत धन्यवाद उसने वो बीज लिया और जैसे ही वो घर गई उसने उसे पो दिया जल्द ही उसका परिवर्दन बड़े फूल में हो गया वो एक घंटे की तरह दिखने लगा किन्तु उसकी पनखुडिया कस थी उसमें कली भी थी ये कितना खूब सूरत फूल है उस त्री ने उसके लाल और पीले पनखुडियों का चुमबन लिया और जैसे ही उसने चुमबन लिया वैसे ही उस फूल ने बड़ी आवाज की और वो खिल गया उसमें एक छोट इसी लड़की थी वो बहुत ही अच्छी और सुन्दर थी लेकिन वो मनिश्य की उंगली से बड़ी नहीं थी कितनी खूपसूरत बच्ची है आज से मैं तुम्हें कहूंगी थंबलीना एक अच्छे से अक्रोड का उसके लिए जूला बनाया गया उसमें वो रात को सोती थी दिन के समय उस त्री द्वारा टेबल पर रखे हुए फूलों के हार से खिरे हुए प्लेट में वो खेलती थी उस पर एक बड़े फूल की पंखुडी तिरती थी थंबलीना उस पंखुडी का उपियोग नाओ के रूप में करने लगी और मलाहों के रूप में घोडे के बालों की जोडी लेने लगी वो उस प्लेट में सैर कर सकती थी वो गाना भी गाती थी उसका स्वर कोई भी कभी भी सुने तो कोमल और मधुर था एक रात जब वो जूले में सो रही थी उस समय एक भयानक मेंधक खिड़की से कूद आया और उसके पास आ गया मेरे बेटे के लिए यह अच्छी पत्नी रहेगी उसने वो अक्रोट का खोल अपने कबजे में कर लिया जिसमें थंबरीना सोई थी और उसके साथ वो खिड़की के बाहर कूद गया और बगीचे में चला गया मेंधक उसके बेटे के साथ रहता था वो उसके मा जैसा ही था लेकिन पत्ला और भयानक जोर से मत बोल दो वो जग जाएगी वो हमसे दूर ना जाए इसलिए हम उसे पानी की सतह के किसी कुमूर के पत्ते पे बिठाएंगे वो छोटी और हलकी होने के बचैसा उसे लगेगा वो दूई पल है उस सतह पर बड़े हरे पत्तों के साथ बहुत कमल खिल रहे थे एक पत्ता जो किनारे से दूर था और सभी पत्तों से बड़ा था उस पत्ते पर वृत मेंधक ने अखरोड की खोल रख दी जिसमें थंबलीना सो रही थी अगले ही दिन बैचारी छोटी थंबलीना उठ गई और जब उसने देखा कि वो कहा है वो जोर से रोने लगी उस बड़े पत्तों की चारो और पानी ही पानी था और उसे किनारे तक जाने के लिए कोई रास्ता नहीं था थंबलीना नीचे बैठी और रो पड़ी उसके पास में ही नीचे पानी में तैरने वाली छोटी मचलिया थी उस छोटी लड़की को देखने के लिए मचलिया उपर आ गई जब उन्होंने उसे देखा तब उन्हें बहुत बुरा लगा उन सभी ने पत्तों से जुड़े हुए डंठल को घेर लिया और अपने दातों से उसे अलग कर दिया वो पत्ता बहने लगा और थंबलीना उस मेंधक से दूर चली गई इतनी दूर कि वो उसे पकड़ ही नहीं पाया अब वो जिस जगह पर थी वो जंगल की धार थी वहाँ बड़ी अनाज की खेती थी किन्तों वो अनाज बहुत पहले ही निकाला गया था संबित भूमी के बाहर सिर्फ सूखे नंगे डंखल ही थे माना वह बड़े जंगल में फसी थी फिर भी वहाँ सिर्फ उतना ही था उसके बाद वो खेत के चुहे के दर्वाजे के पास गई जिसके पास छोटे डंठल थे उस गरम आराम दायक कमरे में चुहा रहता था थंबली ना उसके दर्वाजे के पास खड़ी थी बिल्कुल किसी भीकारी की तर और थोड़े से खाने के लिए प्रार्थना करने लगी उसे बहुत भूग लगी थी अरे उडास छोटी लड़की तुम्हें मेरे गरम कबरे में आना चाहिए और खाना खाना चाहिए बदले में तुम्हें मेरा कमरा साफ लखना होगा और मुझे संदर संदर कहानिया सुनानी होगी मुझे कहानिया बहुत पसंद है खेत में रहने वाले उस बुढ़े दयालू चुहे का कहना थंबलिना ने मान लिया और उसे कहानिया सुनाने में बहुत मज़ा आया खुच समय बीद गया और एक दिन खेट का चुहा थंबलीना के पास आया हमारे पास एक महमान आने वाला है सबता हमें एक बार मुझे देखने के लिए मेरे पडोसी आते हैं और वे मुझसे भी अच्छे हैं यदि तुम उसे पती के रूप में स्विकार करोगी तो वो तुम्हारा बहुत ही अच्छा खडाल रखेगा लेकिन वो कुछ देख नहीं सकता वो अंधा है तुम्हें उसे अच्छे-ची कहानिया सुना कर रिजहाना होगा थंबलीना को ये सुझाव अच्छा नहीं लगा वो तो उस पडोसी के बारे में सोच भी नहीं सकती थी क्योंकि वो तो चच्छुंदर था वो उनसे मिलने आया खेट में रहने वाले चुहे ने चच्छुंदर के अमीरी और होशियारी की तारीफ की और ये पताया कि कैसे उसका घर थंबलीना के घर से 20 गुना बड़ा है थंबलीना को उसके लिए गाना गाना ही पड़ा और चच्छुंदर को थंबलीना की मधुरावास से प्यार हो गया लेकिन वो उसे बता नहीं पाया उसने जल्द ही उसके घर से उनके घर तक एक लंबी सुरंग खोदी और खेत का चुहा और थंबलीना को बुलावा दिया लेकिन सुरंग के रास्ते में पड़े हुए मृत पंची के बारे में उन्हें आगा भी किया वो चोच और पंखो वाला एक पंची था सरदिया शुरू होने की वज़े से शायद वो मर गया था और सुरंग के बीचो बीच दफन हो गया था चचुन्दर ने सड़े हुए लकड़े की मशाल ली मशाल की वज़े से उस अंधेरी जगम में रोशनी फैली रास्ता दिखाने के लिए वो उस लंबी अंधेरी सुरंग में उनसे आगे चलने लगा जब उस मरे हुए पंची के पास वो पहुचे तब चचुन्दर ने अपनी नाक छट में डाल कर एक बड़ा चुदर बनाया ताकि बाहर की रोशनी अंदर आ सके उन्हें दिखा कि सुरंग के बीचो बीच एक अबाबिल पंची मरी हुई हालत में पड़ा था उसके खुबसूरत पंख मुड़े हुए थे और उसका सर पंखों के बीचो बीच छिपा हुआ था थंबलीना को उसके लिए बहुत बुरा लगा लेकिन चचुदर ने उसके छोटे पेरों से उस पंची की शरीर को लात मरी और कहा ये बहुत अच्छा है कि मेरे होने वाले बच्चे पंची नहीं होंगे उनकी मीठी चहचाहाट उन्हें भूक और ठंड से मरने से तो नहीं बचा सकती थंबलीना शांत रही लेकिन सभी ने उस पंची की तरफ पीठ कर ली थंबलीना जुकी उसने मुढ़े हुए सिर के पंची के पंखों को विलकिया और उसके बंध आखों का चुम्बन लिया गर्मी के दिनों में मधुर गाना गाने वाला शायद यही था तुमने मुझे बहुत खुशी दी है मेरे प्यारे पंची उस रात थंबलेना को एक पल भी नीन नहीं आई इसले वो उठी और कमरे के ठीक बाहर एक बड़ी चदर बुदने लगी उसने वो चदर मृत पंची के उपर रखी और भूमी में गर्मी रहने के लिए उसके शरीर पर फैला दी उस चदर की वज़े से पंची को गर्माहट मिलने लगी अलविदा सुन्दर छोटे पंची और पिछली गर्मियों में तुम्हारे गानों के लिए मैं हमेशे शुक्र गुजार रहोंगी उस समय सभी वरिक्षहरे थे और गर्म सूर्य की किरने उस पर गिरी थी उसने उसकी चादी पर अपना सर रखा और उसे धीरे धीरे महसूस होने लगा कि अंदर कुछ तो धड़क रहा है वो स्पंची का रिधय था वो मरा नहीं था वो सिर्फ सर्दी के कारण जम गया था और फिर से जीवित होने के लिए वह गर्म हो गया था शुक्रिया नहीं लड़की अब मैं बिल्कुल गर्म हो गया हूँ चले मेरे दोस्त इस हरे जंगल से दूर उड़कर जाने के लिए तुम मेरे पीट पर बैठ सकती हो अब वही सर्दी का मौसम आ रहा है मैं मेरे दूर के घर की तरफ जाने वाला हूँ क्या तुम मेरे साथ आने वाली हो तुम मेरे पीट पर तो बैठी सकती हो हाँ मैं सरूर राऊंगी वो उसके पीट पर बैठी बाद में पंची ने जंगल के उपर से और तालाब के उपर से हवा में छलांग लगाई बहुत ही दूर वे उस पंची के घर पहुचे सूरज हमेशा से ज्यादा ही चमक रहा था और ऐसा लग रहा था कि आस्मान हमेशा से दुगनी उचाई पर है ये मेरा घर है नीचे खिले हुए खुबसूरत फूलों में से अगर तुमने एक कोच ना तो मैं तुम्हें उसमें रख दूँगा और तुम्हारे दिल की तमन्ना पूरी हो जाएगी ये तो बहुत ही अच्छा होगा उनके नीचे सुन्दर सफेद फूलों के साथ एक सुन्दर सा बगिचा भी था थंबलीना के साथ पंची ने नीचे छलांग लगाई और उसे उन में से सबसे बड़े वाले फूल पर बिठाया उस फूल के बराबर बीच में से एक छोटा मनुष्य दिखाई देने पर उसे बहुत आश्चर्य हुआ उसके कंधों पर प्रतिभाशाली पंख थे वो उन फूलों का राजा था लेकिन थंबलीना को देखकर उसे बहुत खुशी हुई क्योंकि उसने इतनी खूबसूरच छोटी सी लड़की कभी देखी ही नहीं थी इसलिए उसने अपने सर का ताज निकाल कर थंबलीना के सर पर रख दिया उसने कहा कि उसे उसका नाम जानना है और क्या वो उसकी पत्नी होने के लिए तयार है हाँ मैं तयार हूँ लेकिन तुम्हें मेरी मा को यहां लाना होगा उसके बाद ही हम तीनों खुशी से रह पाएंगे वो मान गया और थंबलीना के लिए वो पंकों की जोड़ी भी लेकर आ गया दोनों खुश हुए और जल्धी थंबलीना की मा भी वहां आ गई मेरी थंबलीना तुम्हें वापस पाकर मैं कितनी खुश हूँ यह तुम नहीं समझ पाओगी और तीनों खुशी-खुशी रहने लगे कहानी पूरी हुई और जादुगर बहुत सालों पहले लॉड़न्स नाम की जगह में डोरोथी नाम की छोटी लड़की रहा करती थी वो खेतों में अपनी चाची इम और चाचा हेंडरी के साथ रहती थी उसके पास टोटो नाम का एक कुट्ता भी था एक दिन उसे पता लगा कि मौसम अजीब है बादल बहुत घने और गरज रहे है चाचा हिंडरी दर्वाजे के पास बैठ कर आसमान की तरफ देख रहे थे उन्होंने देखा कि बादल हमेशा से कुछ ज्यादा ही काले है डोरोथी उसके टोटो को हाथ में लेकर दर्वाजे पर बैठ गई और आसमान की तरफ देखने लगी जब उसने हवा का आकरोश सुना तब उसके चाची जो बर्दंद हो रही थी वहां से बाहर आकर तूटो का हालचाल देखने के लिए बाहर आने लगी अचानक से टोटो ने डोरोथी के हाथ से छ़़ान मारी और उस तूफान की तरफ दौड गया और वो भी उसे पकडने के लिए उसके पेचे दौड़ी आखिर थोड़ी देर बाद टोटो गर्म हवा के गुबारे के नीचे छिप गया जो खेत की दूसरी तरफ था वहां तो एक बहुत ही मनुरंचक इनसान से विली उसका नाम प्रोफेसर मार्वल था और वो गर्म हवा वाला गुबारा उसका खुद का था उसने बड़े ही मसेदार तरीके से दौरोथी का स्वागत किया सिम सिम साला बिम अगर मेरे शाब्द सही हैं तो तुम छोटी लड़की दौरोथी होगी उसे मेरा नाम कैसे पता चला दौरोथी ये सोचने लगी अचानक उसने देखा कि एक तूफान उसकी तरफ आ रहा है उसने टोटो को उठाया और जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी घर के तहखाने की तरफ भागी जब वो वापस आई तब बहुत देर हो चकी थी वो घर के अंदर भागी लेकिन जब तूफान आया तब वो गिर गई और उसके सर पर चोट लग गई उस तूफान ने सारे घर को बहुत उचा उचाला तब दौरोथी और टोटो भी उसमें थे थोड़ी देर बाद वो घर जमीर पर दोपस आ गया दौरोथी बाहर आई तो उसे पता चला कि वो किसी अलग जग़ पर आ गई है वो जग़ लौरन से भी ज्यादा रंगीन और सुन्दर थी और तभी उत्तर की और से एक प्यारी चुडेल ग्लिंडा वहां प्रकट हो गई और उसने उसका स्वागत किया स्वागत है डौरोथी ओसकी दुनिया में आपका स्वागत है मैं उत्तर की और रहने वाली चुडेल हूँ अरे मैं यहां कैसे आ गई मुझे याद है कि उस जगे एक तूफान आया था और उसके बाद तुम यहां आई मेरी प्रिये डौरोथी वो तूफान मतलब औसके दुनिया में आने का एक प्रवेश्ट बार है और पश्चिम की और की चुडेल को खत्म करने के लिए मैं तुम्हारी शुक्र गुजार हूँ अब बहुत अच्छी है लेकिन यहां पर कुछ गडबड हो रही है मैंने किसी को नहीं मारा तुम्हाने घर ने तो मारा बाट तो एक ही है ना देखो ग्लिंडा ने घर के कोनी की तरफ इशारा किया ये देखो उसके दो पैर अभी भी लकडी के टुकडे से बाहर दिख रहे है जोरोथी ने उस पर विश्वास रखा और डर के मारे रोने लगी उस दुष्ट चुलेल की बेहन ने भी जो कुछ भी हुआ वो सब देखा था और वो भी वहाँ पहुच गई वो उसके जाडू पर बैठ कर उड़ रही थी और उसके बेहन को मारने की वज़े से डोरोथी पर बेहत घुसा थी ए छोटी चुहिया मेरी बेहन को मारने के तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई तुमने मेरी बेहन के चपल पहनने का जो साहस किया है वो मेरे है अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी डोरोथी को पता भी नहीं था कि कैसे रूबी के चपल उसके खुद के पेरों में आये थे लेकिन अथाक प्रयत्न के बाद उन्हें अपने पेरों से वो निकाल नहीं पाई और अच्छानक पश्चिम की और की दुष्ट चुडेल ने दोरोथी पर मंतर का प्रयोग किया लेकिन वो उसी की तरफ घूम गया और उसके बदन को आग लग गई उसे शुराब देते हुए वो बोली ए छोटी चुहिया मैं जल्दी वापस आऊंगी और तुझे दिखाऊंगी कि मैं क्या कर सकती हूँ ऐसा कहे कर वो चुडेल दूर चली गई और डुरोथी ने अपने लिए एक नया दुश्मन बना लिया था डुरोथी खबरा गई और उसने कहा गलेंडा अब मैं क्या खरूँ वो मेरे लिए ज़रूर वापस आएगी ठीक है ठीक है चिंदा मत करो अब तुम जितनी जल्दी हो सकें उतनी जल्दी लॉरेंस को लाट जाओ लेकिन मुझे नहीं पता कि मैं घर वापस कैसे जाओ तुम्हें एमराल शहर में ही जाना होगा वहाँ आस का महान जादुगर रहता है उससे मदद मांगो मैं एमरेल शहर तक कैसे जाओ वो बहुत दूर है क्या आप मेरे साथ चलेंगी तुम पीले इटों के रास्ते का अनुकरन करो वो रास्ता बहुत लंबा है और ये रूबी की चपल तुम्हारी मदद करेगी जब तक तुम ये चपल पहनी हो तब तक तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचा पाएगा जल्दी डुरोथी और टोटो ने पीले इटों का रास्ता ढूंडा और उस पर चल पड़े बहुत दूर चलने के बाद डुरोथी आराम करने के लिए बैट गई उस जगर रास्ते के बाजू में एक मक्य का खेत था उस खेत के बराबर बीच में एक बिजुका था जोरोथी ने उसकी तरफ देखा और वो हस पड़ी हमारे लॉरेंस में भी बिजुका होते हैं सही कहा जोरोथी ने उस बिजुका के तरफ आश्चर्य से देखा लेकिन हमारे लॉरेंस की बिजुका बोलते नहीं है मैं ज्यादा बोलता नहीं कव्वे मुझसे डरते नहीं उनके पास दिमाग है मेरे पास नहीं अरे दोस्त लेकिन शायद मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूं वो खड़ी हो गई और उसने उस बिजुका को सुना है कि सर्फ वही मुझे लॉरेंस तक मेरे घर तक पहुचा सकेंगे ये नाम पहले कभी सुना नहीं लेकिन याद रखने के लिए मेरे पास कोई दिमाग नहीं है तुम्हें लगता ही कि क्या वो जादूगर मुझे थोड़ा दिमाग दे पाएगा आप मेरे साथ चल कर उनहीं से क्यों नहीं पूच लेते शुक्रिया, बिल्कुल, ये एची योजना है इसलिए दोनों एक साथ चल पड़े थोड़ी देर बाद वो टिन से बने इंसान से मिले तुम लोग कहा जा रहे हो हम ओस की माहन जादुगर से मिलने एमरिल शहर जा रहे हैं हमें जो चीज़े चाहिए वहीं दे सकते हैं हमें ओ, मेरे पास दिल नहीं है क्या वो जादुगर मुझे दिल दे सकता है आप हमारे साथ चल कर उनहीं से क्यों नहीं पूच लेते शुक्रिया, मैं तुम लोगों के साथ चलता हूँ वो सारे पीले इटों की रास्ते पर चल पड़े वो रास्ता एक घने जंगल से जाता था वो जंगल अंधेरे से भरा हुआ और अजीब सा था एक घिलने वाली जाड़ी को देखकर टोटो भौकने लगा और उसके बाद अचानक से उस जाड़ी के पीछे से एक बड़ा शेर सामने आ गया वो सारे खबरा गए और कापने लगे लेकिन उन्हें जल्द ही आश्चरिय हुआ क्योंकि शेर तो रो रहा था जोर जोर से अरे, सबसे पहले तुम यहां कहां से आए और तुम इतने घबराए क्यूं हो यह हमें बताओ रो क्यूं रहे हो तुम मैं बहुत डर पोखूं मैं सबसे डरता हूं मैं जब धारता हूं तब मेरी धड़कने बढ़ जाती है मैं क्या करूं कम से कम तुम्हारे पास दिल तो है और तुम्हारे पास दिमाग भी है ठोठो और मुझे घर जाना है हम वहाँ वापस जाने के लिए और जादूगर की मदद मागने वाले हैं क्यों तुम्हें लगता है कि वो जादूगर मुझे हिम्मत देगा ताकि मैं डर पोक ना रहूं ऐसा सुना है कि जादूगर बहुत ही शक्तिशाली है तुम हमारे साथ हा सकते हो और बूट सकते हो वो सारे एमरिल शहर में पहुच गए वो जगब बहुत सुन्दर थी हर तरफ हरियाली हरियाली थी उस जादूगर को शहर में हर कोई जानता था लेकिन व्यक्तिकत उसे किसी ने देखा नहीं था वो सभी किले के पास पहुँच गए उस किले का गुबन गर्म हवा के गुबारी की तरह था जो उसने तूफान की समय देखा था जिस समय वो दर्वाजे से अंदर जाने की कोशिश करने लगी तब उसे शाही रक्षकों ने रोक लिया आप एमरल्ड शहर के किले में पहुँच गये हैं मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ मैं औस की महान जादुगर से मिलने के लिए आई हूँ हम काफी दूर से आये हैं उनका समय खराब नहीं करेंगे मुझे जादुगर से अनुमती लेनी होगी तब तक तुम यही रुको आखिर जादुगर ने उन्हें मिलने के लिए अनुमती दे ही दी जिस समय वे दरबार में पहुचे तब उन्होंने देखा कि सिंगासन पर राजा की छवी है बहुत ही बड़ी और भायानत थी वो सिम सिम सलबिम नमस्ते डोरी थी लॉरेंस शहर के बच्ची मैं जानता हूँ मुझे बताओ मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ मैं इस आवास को पहचानती हूँ लेकिन कहां पर सुनिए ओस की शक्तिशालिजादुगर आपको हमारा प्रणाम हमारी मदद कीजिए अरे छोटी डोरोथी मैं तुम्हारी बिलकुल मदद करूँगा तुम दुष्ट चुडेल का जाडू पकड़ो मैं तुम्हें परेशानी नहीं होने दूँगा वो सभी उस चुडेल के किले की तरफ गए उनके काम में थोड़ी निराशा आई उस दुष्ट चुडेल को जोरोथी की रूबी चपपल चाहिए थी क्योंकि उसे पता था उनमें बहुत शक्ति है जब वो दुष्ट चुडेल के किले की तरफ गए तब वो स्वागत करते हुए बोली दोबारा मिलकर खुशी होई छोटी चुहिया आखिर अंत में हम दोबारा मिल ही गए अब तुम मुझे मेरे रूबी चपल दो वरना मैं तुम्हें मार डालूंगी यहां से कोई भी कही नहीं जाएगा क्योंकि अब मैं सबको मारने वाली ह उसने एक की बाद एक सबको मारने की योजना बनाई उसने अपने ज़ाडू से उनकी तरफ अंगार बरसाए डुरू थी उस अगनी से खुद को बचाने की कोशिश करने लगी उसके चपल चमक गए और पानी का जोरदार बहा उसके हाथों से बाहर निकला वो अगनी शान् के लिए उसने उसका ज़ाडू पकड़ा चपल दुबारा प्रकाशित हुआ और डोरोथी ने अपने ज़ाडू से चुडल की तरफ अगनी फैका वो खुद के ही किले में जल गई और पिघल गई डोरोथी ने उस दुश चुडल का ज़ाडू पकड़ा और जादूगर को दे दिया वो देखने के बाद उनका काम पूरा हुआ जादूगर ने उसका असली रूप उनके सामने प्रकट किया वो प्रोफेसर मार्वल थे प्रोफेसर मार्वल ने डोरोथी को लौरेंस के घर वापस जाने के लिए आग्या दी उन्होंने बिजुका को शिक्षा प्रम कलब तुम्हारी ही है अब तुम जब चाहो तब उन्हें ले जा सकती हो और कभी भविश्य में तुम्हें मेरी जरूरत पड़े तो सिफ चपल एक दूसरे पर तीन बार पटकना और मैं तुम्हारे लिए वहाँ प्रकट हो जाओंगी डोरोथी ने सभी दोस्तों को अलवि उसे उठाने की कोशिश में लग चुके थे कितना आश्चिरेजनक साहस उसने किया था लेकिन चाचा चाची के लिए वह बस एक सपना ही था जैसे ही उसने चादर हटाई उसने देखा कि रूबी के चमकीले लाल चुपल तो अभी भी उसके पैरों के बगल में विस्तर पर ही है कहानी पूरी हुई अधभुत प्रदेश में एलिस स्वीट विले नाम के एक छोटे से गाव में एक सुन्दर सी लड़की रहती थी जिसका नाम था एलिस उसके जुडवा भाई के साथ वो रहती थी उनके पास उनके घर के पीछे एक सुन्दर और रंगी बेरंगी बगीचा भी था एलिस उस बगीचे में अपने भाई के साथ खेलती थी और ठकने पर पेड़ के नीचे बैट जाती थी एक दिन जब वो पेड़ के नीचे आराम कर रही थी तब एक सफेद खरगोश उसके पास आ गया उसे देखकर वो चौक गई क्योंकि उस खरगोश के बारे में कुछ तो उलेखनीय था उसने मनुष्य जैसा जैकेट पहना था और एक पुराने डायल की घड़ी निकाल कर उसने कहा अरे बापरे, अरे बापरे, मुझे देर हो जाएगी वो उस खरगोश के तरफ चौक कर देखने लगी और वो जो कह रहा था उसे सुनने की कोशिश करने लगी उसे आश्चर्य हुआ और उसकी बढ़ती जग्यासा के साथ उस जगह वो जल्द ही उसके पीछे दोड़ने लगी उसने देखा कि वो खरगोश एक बड़े इस सुरंग में कूद रहा है उसके पीछे पीछे एलस भी कूद गई उसे कुछ समझ आता इससे पहले ही उसे एहसास हुआ कि वो भी नीचे गिर रही है या तो मैं बहुत ही धीरे से गिर रही हूँ या तो ये सुरंग बहुत ही गहरी है जल्द ही किसी पत्ते की तरह वो उसके पैर पर उस चमकीले फर्ष पर उतरी उसने देखा कि उस चोटे कमरे में तीन सुन्दर लकडी के नक्षिधार दर्वाजे हैं वो सभी अलग-अलग आकार और रंग के थे पहला दर्वाजा लाल रंग का था और एलिस के आकार के आधा था दूसरा दर्वाजा सफेद था और एलिस के अंदर जाने के लायक था तीसरा दर्वाजा हरा था और बहुत ही छोटा था एलिस ने एक एक दर्वाजा जाच लिया और वो सभी बंद थे उस कमरे के बराबर बीच में उसने एक पुराना लकडी का टेबल देखा उस पर सोने के चाबी के सिवाए दूसरा कुछ भी नहीं था उस पर लिखा हुआ था मेरा उपयोग करे उसकी आँखे खुशी से चमकने लगी और उसने वो चाबी उठाई और पहले दर्वाजे पर प्रयोग किया या तो उस चाबी का चुद्र बहुत ही बड़ा था अन्यता वो चाबी बहुत ही चोटी थी वो उस लाल दर्वाजे के लायक नहीं थी इसलिए उसने सफेद दर्वाजे पर प्रयोग किया वो चाबी उस सफेद दर्वाजे के लिए भी नहीं बनी थी फिर उसने उस चाबी से हरा दर्वाजा खोलने की कोशिश की और दर्वाजी का ताला खुल भी गया एलिस ने दर्वाजा खोला और घुटने टिकते हुए अंदर चली गई उसने कलपना भी नहीं की होगी ऐसा पगीचा उसने देखा बड़े निराशा के साथ वो आश्चरय चकित हो गई मुझे उस दर्वाजे के अंदर जाने की बहुत इच्छा है दूसरे दो दर्वाजे खोलने के लिए चाबी ढूनने की आशा से वो उस टेबल की तरफ लोट आई लेकिन उस वक्त उसने एक बोतल ढूनडी उसमें हरी चमकती ओशदी थी उस पर भी मुझे पियो ऐसी टिपनी लिखी थी एलिस ने उसे थोड़ा पी तो लिया उसे थोड़ा शक तो हो रहा था लेकिन उसे हरे दर्वाजे के अंदर भी जाना था उसने वो दवा पी और उसके साथ कुछ अजीब और गरीब होने लगा उसने देखा कि वो कमरा बड़ा होता जा रहा था और उस वक्त एलिस छोटी होती जा रही थी ये क्या अजीब एहसास है अब वो बोतल भी नहीं पकड़ पा रही थी अब वो सिफ कुछ इंच की ही हो गई थी उसका चहरा सिर्फ एक ही विचार से खिला हुआ था कि अब वो छोटे दर्वाजे से सुन्दर बगीचे में जा सकती थी वो सुन्दर बगीचे में चली गई उस जगह चारो और बहुत बड़े चॉकलेट के पेड़ थे चारो और टॉफी और कैंडी थी और आम दूद की सुन्दर नदिया बह रही थी उसने देखा कि अलग दिखने वाले पेड़ सिर्फ परवत के ऊपर ही थे अचानक वही सफेद खरगोश एलिस के सामने आ गया और अहंकार के साथ उसने कहा अरे ओ, पतली लड़की, तुम कटपुतली के तरह क्यों खड़ी हो मेरे घर से मेरे गलाउज लाकर दो तुम जानती नहीं कि मुझे टीपाटी के लिए देर हो रही है हाँ, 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 महाशय क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपका घर आखिर है, कहां? अरे, छोटे मुरख चुहे तुम पीछे वाले चॉकलेट के संगे मरमर के रास्ते से जाओ और तुम्हें छोटी पहाडी पर गाजर के आकार का केक दिखेगा वही मेरा घर है, अब तुम जाओ ध्यान रहे, मेरे घर पे कुछ भी तुम्हें खाना नहीं है वरना तुम्हें भुगतना पड़ेगा एलिस को उसके बात करने का तरीका पसंद तो नहीं आया लेकिन वो काफी परेशान और घबरा गई थी इसलिए सवाल न करते हुए उसके पीछे जाने लगी उसने गलती से मुझे अपनी नौकरानी समझ लिया होगा वो सफेद खरगोश के छोटे से घर में चली गई टेबल पर ही उसे गलफ्स का एक जोडा दिखा और उसके उपर एक सुन्दर केक भी दिख गया उस पर लिखा था मुझे खाओ यम लेकिन खरगोश ने पहले ही कुछ भी खाने से इंकार किया है अब मैं क्या करूँ ऐसे में केक का एक छोटा सा टुकडा खाने में क्या हर्ज है उसने तै कर लिया जैसे ही उसने वो केक खाया उसका आकार बढ़ने लगा किन्दू वो उसके मूलाकार पर भी नहीं रुकी सच में वो बहुत ही बड़ी होने लगी इसलिए उसका सर छट से टकरा गया वो हिल नहीं पा रही थी और अटक गई उफ हो, मैं अटक गई कोई मेरी मदद करो, कोई मदद करो अलिस ने वो घर तोड़ दिया और बाहर आ गई वो बहुत ही डर चुकी थी और एक ही दिन में उसने काफी साहस कर लिया था जल्द ही वो पास के जंगल में दौड गई और चॉकलेट के मश्रूम के बाज़ो में बैठ गई हे भगवान, मेरे साथ ये क्या हो रहा है मैंने क्या गलत किया है सबसे पहले कुछ भी करके मुझे मेरे मूलाकार में वापसाना होगा अच्छानक मश्रूम के पीछे से वहाँ पर एक कीड़ा आ गया ओ, गरीब छोटी विशाल लड़की मैं तुम्हारी मदद करूँगा अब मुझे ध्यान से सुनो यदि तुमने ये पहली सुलजाई तो तुम्हें इस पर उपाई मिलेगा मैं कुछ तो हूँ जिसे तोड़कर कागज और कार्ड बनाते हैं मेरे उपयोग से आप लोग घर बनाते हैं और मैं आपके आंगन में भी रहता हूँ अलविदा गरीब छोटी विशाल लड़की एलस को एक पहली देकर वो खीडा वहां से चला गया हे क्या तो मुझे इसका हल नहीं बताओगे अचानक उसे कल्प व्रिक्ष की याद आ गई अरे हाँ मुझे इसका हल मिल गया अब वो समझ गई कि उसका हल व्रिक्ष है वो परवत के उपर गई और उसके सामने खडी हो गई सुनिए विशाल व्रिक्ष मुझे अपने मौल रूप में आने में सबसे पहले, तुम्हें इस घने जंगल में रहने वाले पागल टोपी वाले को और पागल खरगोश को ढूड़ना होगा. वे तुम्हें घर जाने के लिए ठीक सलहा देंगे, लेकिन तुम उन्होंने पेश की उही चाल बिल्कुल भी नहीं पी सकती. वरना तुम भी टोपी वाले की तरहा और पागल खरगोश की तरहा पागल हो जाओगी. अब ये फल खाओ, तुम्हें तुम्हारे मूल रूप में लाने के लिए ये मदद करेगा. आपका बहुत बहुत धन्यवाद वरिक्ष, मैं निश्ची थी आपकी सूचनाओं का पालन करूँगी. कलप वरिक्ष का फल खाने से अलस फिर से मूल रूप में आ गई, अब उसे उसके घर जाने के लिए बहुत ही देर हो रही थी. इसलिए वो पागल टोपी वाले को ढूणने के लिए दुबारा जंगल में चली गई. वहाँ वो एक अजीब से उल्लू से मिली. कैसे हैं आप? क्या आप मुझे पागल टोप वाले को ढूणने में मदद करेंगे? एक बूढ़ा ग्यानी उल्लू वहाँ बैठा है. उस रास्ते से जाओ. तुम्हे कुछ संकेत मिलेंगे. मैं जितना ज्यादा सुनता हूँ, उतना ही कम बोलता हूँ. रास्ते पर चल्टी जाओ. अपनी आशा मत खोना. पागल टोपी वाले को ढूणो, उसे चुटकुला स सुनाओ भला, यहाँ सब कुछ अजीब क्यों है. जाने दो, उस वृद ग्यानी उल्लू ने मुझे बताया, उस अनुसार ही मुझे करना चाहिए. एलस ने बिल्कुल वैसा ही किया, और वो उस घने जंगल की बीचो बीच आप पहुची. उसने देखा कि पागल टोप वाल मैं एलस हूँ और मैं इस अद्भुत प्रदेश में खो गई हूँ. क्या यहाँ से बाहर निकरने में आप मेरी मदद करेंगे? एलस, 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 क्यों नहीं, तुम छोटे विशाल बच्चे हो ना? जो इस पागल प्रदेश में खो गया है, पहले एक कप चाय पीलो मेरे बच्चे. जैसे तुम देख पा रहे हो, हम यहाँ ती पाटी कर रहे हैं. आओ, यहाँ, बैठो. नहीं, मैं लड़की हूँ, लड़का नहीं, और मैं इस अदबध प्रदेश में खो गई हूँ. ना कि पागल प्रदेश में, और इसमें आप चाय की पाटी क्यों कर रहे हैं? मुझे आपकी चाय की पाटी में कोई दिल्चस्पी नहीं है. मैं जहाँ से आई हूँ, वहाँ नाम पता है, तुम्हारा नाम है, नाम है, वैसे तुम्हारा नाम क्या है, और मेरी पैंट कहां है, मैंने वही तुमसे लाने के लिए कहा था ना? अलिस सोचने लगी अब मुझे पता चला कि क्यों कलपवरिक्षु ने पागल टोपी वाला और पागल खरगोश कहता था अचानक उसे उस वृधुल्लु की कविता याद आ गई पागल टोपी वाले को ढूंडो और उसे एक चुटकुला सुनाओ तो सुनिये जनाब क्या आप एक चुटकुला सुनना पसंद करेंगे हम तो सुनेगे एक बार एक टाई ने एक टोपी से क्या कहा तुम सर चड़ कर बोलो और मैं गले पड़ जाती हूँ अलिस का चुटकुला सुनते ही दोनों जोरों से हसने लगे और अचानक उनके पागलपन से जग गए अब मुझे मेरे घर जाने के लिए आप मदद कर सकेंगे ओ बच्ची मेरे असा भी व्यवार के लिए मुझे माफ करो हम जो रोजा आना ये चाय पी रहे है इसकी वज़े से हो सकता है ये तुम्हें तुम्हारे घर बेजने के लिए मैं निश्चित तुम्हारी मदद करूँगा पागल टोपी वाली ने उसे दूसरे सुरंग से एक रास्ता दिखाया और उसे उसके जीवन के लिए शुपकाम नाय दी एलिस उस सुरंग से चली गई उस सुरंग में अंहिरा था इसलिए वो वहां कुछ चीजे देख नहीं पा रही थी एलिस को उसके कंधे पर एक ठंडे हाथ का एहसास हुआ वो गबराई और उसने उठकर देखा तो वो उसका छोटा भाई था जो उसे जगा रहा था एलिस को ये जानकर बहुत रहत मिली कि उसने जो कुछ भी देखा वो सर्फ एक सपना था वो उसके भाई के साथ खेलने लगी लेकिन उससे क्या पता पेड़ के पीछे से सफेद खरगोश उसे देख रहा था कहानी खतम राजकुमारी और मटर एक समय की बात है एक राजकुमार था जो शादी करना चाहता था क्योंकि वो राजकुमार था उसे चाहिये थी एक राजकुमारी रानी ने उसे बड़े अनुशाशन से पाला था इसलिए राजकुमार का ये आगरता कि उसके होने वाले पत्नी भी सही माईनों में राजकुमारी हो उनके राजे में ऐसी कोई राजकुमारी न थी, जो राजकुमार के लिए उचित हो इसलिए राजकुमार पत्नी की तलाश में सारी दुनिया घूमने लगे पर जितनी भी राजकुमरे उसे वो मिले, उनमें कोई न कोई खामी थी किसी की नाकूची थी तो किसी का कद छोटा, किसी की चाल में खोट थी तो किसी के आवाज में ऐसी कोई राजकन्या उसे नहीं मिली, जिसे वो अपनी रानी बना सके वो निराश होकर अपने राज्य लौट आया उसने सोचा कि शायद उसके नसीब में पतनी का सुक था ही नहीं एक दिन जब वो अपने महल वापस पहुँचे अचानक जोरो की बारिश होने लगी आस्मान में काले बादल छा गए और कड़कती बिजली की आवाज ने महल की दिवारों को हिला कर रख दिया महल के सारे लोग एक जगा पर आग जला कर कुदरत के इस कहर को देखने लगे तभी महल के मुख्यद्वार पर किसी के खट-खटाने की आवाज आई राजकुमार के पिता ने याने महराज ने जब दरवाजा खोला तो बाहर एक बहुत ही सुन्दर राजकुमारी खड़ी थी वो बारिश में भीग रही थी उसके लंबे सुनेरे बाल और रेशम के जूतों से पानी टपक रहा था उसने कहा कि वो एक राजकुमारी है वो एक नजदी की राज्य से अपने राज्य वापस लोट रही थी उसकी ऐसी अवस्था को देखकर महराणी को विश्वास नहीं हुआ कि वो एक राजकुमारी है राणी ने सोचा क्या ये सच बोल रही है? महराज उसे महल के भीतर ले आये और सबसे परीचाई करवाया रानी ने कहा तुम्हारी इस कहानी पर यकीन करना मुश्किल है मैंने कभी इतनी अस्व्यस्त राजगुमारी नहीं देखी चतुर रानी को दाल में कुछ काला नजर आया आखिर उन्हें महल की सुरक्षा जो करनी थी असलियत जानने के लिए उन्होंने एक युक्ती की उन्होंने रसोई घर से एक सूखा मटर का दाना लिया और महमान कक्ष में राजगुमारी के बिस्तर के बीचों बीच रख दिया फिर उन्होंने वीस रेशम से भी मुलायम गद्दे उस मटर की उपर रख दिये इतने आकर्शक और मुलायम गद्दे किसी ने नहीं देखे होंगे इन गद्दों से रानी की पसंद और पार की नजर का अंदाजा लगाया जा सकता था पहला गद्दा गहरे गुलाबी रंग का पंची के मुलायम पंखों से बुना हुआ था दूसरा बैंगनी रंग का रेशम के धागों से बुना हुआ था तीसरा सफेद रंग का मलमल से भी मुलायम गद्दा जिस पर एक हंस का चित्र बना हुआ था पट्टी वाले गद्दे, स्प्रिंग वाले गद्दे, जरी वाले गद्दे, लीनन के अती मुलायम और मुल्यवान गद्दे और सोने के धागों से बने हुए गद्दे, जिन पर राज्य का चिन और नाम लिखा था मटर के उपर ये सारे अती मुलायम गद्दे रखने के बाद राजकुमारी को उस पर सुलाय गया हाफते हुए गद्दो को मटर के दाने पर एक के उपर एक रखने की फिजूल मेहनत करने के बाद रानी बोली अब पता चलेगा कि ये लड़की राजकुमारी है या नहीं सुबह जब राजकुमारी नाश्टा करने आई तब वो काफी अस्वस्त थी क्या तुमें अच्छी नीन्द आई? रानी ने पूछा नहीं, मैं नहीं सोब आई राजकुमारी ने जवाब दिया सब ये सुनकर खुश हो गए क्यूंकि उन्हें पता चल गया था कि वो सच्मुच एक राजकुमारी ही थी क्यूंकि इतनी कोमल और मुलायम तवचा किसी राजकन्या की ही हो सकती है राजकुमार ने उसके साथ शाधी कर ली और उस मटर के दाने को बिस्तर से निकाल कर राज्ये के संग्राले में रख दिया गया जा वो मटर आज भी है एक समय की बात है दूर एक शहर में एक धनी आदमी अपनी तीन बेटियों के साथ रहता था तीनों में सबसे जोटी बेटी बहुत खूबसूरत थी इसलिए सब लोगों से ब्यूटी कहकर बुलाते थे वो बहुत अच्छी और दयालू थी उसकी बड़ी बहले ना तो अच्छी थी ना ही दयालू सच तो ये है कि वो दोनों ब्यूटी से बिलकुल विप्लीब, स्वार्थी और गमंडी थी एक दिन उनका पिता बड़े दुखे मन से घार आया जब लड़कियों ने पिता से उनकी उदासी का कारण पुछा, तो नोंने जवाब दिया अब हम गरीब हो गए हैं, भाग्ये ने हमारा साथ छोड़ दिया अब हमें आलिशान घर को छोड़ कर देहात के किसी जोपड़े में रहना पड़ेगा दोनों बड़ी बीटियां ये बात सुनते ही अपना आपाख हो बैठी हम लोग गाओं में जाकर कैसे रह पाएंगे पिताजी? उन दोनों ने कहा, मगर ब्यूटी ने कहा मुझे तो जंगल, खेत खलिहान और फूलों के बीच में रहना बहुत अच्छा लगता है कुछ दिनों बात उस धनी आदमी को गाओं में एक बड़ी से बगीचे के साथ एक छोटी सी छोपड़ी मिल गई और वो सब वहां रहने चले गए पिता उस बगीचे में कड़ी महनत कर फल और सबजियां गाने लगा और उन्हें बेजकर आराम से जीवन गुजाने लगा एक दिन व्यापार के सिलसले में पिता को दूर गाओं में जाना पड़ा इसलिए उसने तीनों बेटियों को पास बुला कर कहा कि वो अगले दिन ही वापस लौट आएगा उसके बाद उसने एक एक बेटी से बारी बारी से एक बात पुछी क्या ऐसा कोई सस्ता उपहार है जो मैं तुम्हारे लिए ला सकूँ सबसे बड़ी बेटी ने कहा हाँ, मुझे हीरे चाहिए मुझे मोती चाहिए, दूसरी बेटी पॉली मगर ब्यूटी ने कहा पिता जी, मेरे लिए सफित कुलाब के फूलों का कुछा लेते आएगा उसके बाद पिता घोड़े पर सवार होकर निकल गया ब्यूटी ने दर्वाजे तक आखर पिता को हाथ हिलाते वे विदा किया पिता अपने व्यापार का काम निप्टा कर खार लोटने लगा कुछ दूर आने के बाद काफी अंधेरा हो गया और वो अपनी रहा भटक गया था भटकते हुए वो गने जंगल में आप पहुँचा अब तो उसे वहां से बाहर निकलने का रास्ता नहीं सुच रहा था काफी मशक्कत के बाद आखिरकार उसे कुछ दूरी पर रोश्णी की एक किरन दिखी और उसने घोडा उस तरफ बढ़ा लिया जैसे दैसे वो रोश्णी के नस्दिक पहुचा वहां उससे पेडों के बीच में एक चोड़ा सा मार्क दिखा गोडी पर सवार वो उस मार्क पर चल दिया और तब उसके आश्चरे का ठिकाना नहीं रहा जब उसने एक महल का द्वार देखा महल का दरवासा खुला हुआ था मगर वहां कोई नहीं दिख रहा था इसने वव्यापारी अंदर चला गया वो स्वाकत कक्ष के दाहिने वाले कमरे में चला गया जहां एक भट्टी में आग दहक रही थी उसने देखा मेज पर एक आदमी का भूजन रखा हुआ है वो बहुत थका हुआ और भूखा था इसलिए उसने सोचा कि अगर यहां कोई नहीं है तो वो ही यह स्वादश्ट भूजन खा लेगा और उसके बाद घोडे को अस्तबल में वो ले जाएगा वो अराम से खाना खाने लगा खाने के बाद उसे नीन दाने लगी और हॉल को पार करने के बाद उसे एक सुनदर सा बैटरूम देखा वो बिस्तर पर लेट गया और सुबा तक कि लिए कहरी नीन में सो गया जब उसकी नीन खुली तो उसके कपड़े गायब दे लेकिन एक कड़ाई किया हुआ सूट कुर्सी पर रखा हुआ था उसने नए कपड़े पैने और अपने घोड़े को देखने के लिए अस्तबल की तरफ चल पड़ा अस्तबल के रास्ते में सफेद गुलाब के फूलों का एक संदर सा बगीचा था सफेद गुलाब के फूलों पर उसकी नजर पड़ते ही उससे ब्यूटी की इच्छा की याद आ गई और उसने अपनी चोटी बेटी ब्यूटी के लिए फूलों का एक उच्छा बना लेने की सोची वो गुलाब के फूलों की तरफ आगे बढ़ा उसने एक ही गुलाब तोड़ा था जब उसने पीछे से एक दिल देहला देने वाली आवाज सुनी और पीछे मुर्टी उसने विशाल सा राक्षस देखा वो भयानक राक्षस उची आवाज में बोला एसान फरामोश इंसान तुमने किसका काना काया किसके बिस्तर पर सोया और किसके कपड़े तुमने पहन रखे हैं मेरे और मेरे मेरे एसान का सिला तुम मेरे गुलाब चुड़ा कर दे रहे हो तुम्हें मरना होगा कृपिया मुझे मतमारी है उसने बिंती की राक्षस ने कहा ब्यूटी के पिता के पास इस शर्थ को स्विकार करने के अलवा और कोई रास्ता नहीं था जैसे ही वो अपने घोडे पर सवार होकर महल से निकला वो राक्षस से किये गए वादे के पारे में सोचने लगा उसे ये याद आने लगा कि घर से जाते वक्त कैसे ब्यूटी ने दर्वासे पर खड़े होकर हाथ हिलाते हुए उसे विदा किया था एक भयानक विचार से वो सिहर उठा क्या होगा अगर ब्यूटी मेरे रास्ते में सबसे पहले आई तो यहाँ ब्यूटी अपने कमरे की खिड़की पर खड़ी अपने पिता के वापस आने का इंतिसार कर रही थी जब उसने दूर घोड़े पर सवार एक आकरती को आते देखा तो वो कमरे से निकल कर बगीचे के मार्क पर आ गई हाँ यह उसके पिता ही थे जो लोटकर घार आ रहे थे मगर ब्यूटी अपने पिता के साथ हुई घटना से अंजान थी वो काफी धके हुए और दुखी लग रहे थे पिता जी आप मुझे देखकर खुश नहीं हुए वो अपने छोटे बेटी को कले लगा कर रोने लगे जब वो जोपड़ी में पहुँचे तो पिता ने बेटी को राक्षस से किये हुए अपने वादे के बारे में बताया लेकिन तुम मेरे साथ मत आना ब्यूटी चाहे कुछ भी हो जाए उसने कहा मगर ब्यूटी ने जिद करते हुए कहा कि जब एक बार कोई वच्चन दे दिया जाता है तो उसे निभाना ही पड़ता है आखिरकार उसका पिता इस बात पर रासी हो जाता है कि इस महीने के अंत में वो ब्यूटी को लेकर राक्षस के पास जाएगा महीने का आखिर दिन जल्दी ही आगया और पिता और उसकी लाडले बेटी जंगल के लिए निकल पड़े रात होते होते ब्यूटी और उसके पिता जंगल के उस महल में पहुँच जाते हैं जब वो अंदर जाते हैं तो उन्हें मेज पर सजा हुआ दो लोगों के लिए स्वादिश भोजन मिलता है जैसे ही वो खाने के लिए बैठते हैं तरवाजस एक तरावनी आवा सुनाई देती है वो राक्षस की आवास थी राक्षस ब्यूटी के पिता की तरफ मुखातिब होकर पूछता है क्या ये तुम्हारी वही बेटी है जिसके लिए तुमने सफेद गुलाब तोड़े थे जी पिता ने कहा इसे दुखी नहीं होना चाहिए राक्षस ने कहा इस महल की सारी चीज़ें उसके इस्तिमाल के लिए हैं उसका कमरा भी सजा दिया गया है शुबरात्री ब्यूटी ने जब कमरे में प्रवेश किया तो पाया कि ऐसा संदर कमरा उसने अपने जीवन में कभी नहीं देखा था ठकी होने के कारण उसे जल्दी ही नींद आ गई सुबरा ब्यूटी और उसके पिता ने एक साथ नाश्टा किया और पिता ने बेटी से विदा ले लिया जब गोड़े पर सवार पिता उसकी आँखों से ओजल हुए तो ब्यूटी अपने कमरे में लोट आई एक दिवार पर एक आईना टंगा था और उसके नीचे सुनेहरे अक्षरों में लिखा था प्यारी ब्यूटी, अपने आसु पोच लो इन आसुओं का कोई मतलब नहीं तुम बेफिक्र रहो, इस आईने में देखकर तुम जो भी इच्छा जाहर करोगी तुम्हारे सामने प्रकट हो जाएगी इन शब्दों से ब्यूटी को थोड़ी राहत मिली उसने सोचा, अगर उससे यहां कोई पी दिक्कत हुई तो इस आईने के सामने अपने घर लोटने की इच्छा जताएगी ब्यूटी का एक एक दिन, एक एक साल सा गुजरता जबकि राक्षस ने उसके सुविधा की हर चीज महिया कराई थी कभी वो किताबें पढ़ती और कभी चित्रकारी करती किसी दिन वो बगीचे में खेलने निकल जाती और किसी दिन संदर-संदर फोले कठा करने लगती लेकिन हर शाम खाने के समय दर्वासे पर उसे एक ही आवास सुनाई देती एक गंभीर आवास उससे पूछती क्या मैं अंदर आऊँ? और हर शाम सहमी हुए ब्यूटी जवाब देती हाँ राक्षस जी और वो आपस में बाते करते राक्षस के आकार और आवास से ब्यूटी हमेशा डरी रहती मगर उसके शब्दों में इतनी मधूरता और दया थी कि धीरे धीरे ब्यूटी का डर कम होने लगा क्या मैं बहुत बच्शूरत हूँ ब्यूटी? एक शाम उस राक्षस ने पूछा हाँ राक्षस जी और मैं बेवकूफ भी हूँ ना? नहीं, बेवकूफ नहीं हो तुम क्या तुम मुझसे प्यार करोगी ब्यूटी? हाँ, मैं तुमसे प्यार करती हूँ क्यूंकि तुम बड़े दयालू हो तो फिर क्या तुम मुझसे शादी करोगी ब्यूटी? नहीं, नहीं राक्षस जी राक्षस उदास हो गया और ब्यूटी भी चिंतित हो गई मैं किसी राक्षस से शादी नहीं कर सकती उसने खुच से कहा अगली सुबा ब्यूटी ने उस आईने में देखा मुझे अपने प्यारे पिता का हालचाल जानना है उसने कहा और फिर आईने में उसके पिता की एक करुण तस्वीर दिखी उसके पिता बिस्तर पर बीमार पड़े थे और उनकी देखबाल करने वाला कोई नहीं था अपने पिता की तकलीफ और अकेले बन के बारे में सोचकर वो सारा दिन बस रोती रही फिर हर शाम की तरह राक्षस उससे मिलने आया उसने देखा कि ब्यूटी बहुत दुखी है क्या बात है ब्यूटी? उसने पोचा ब्यूटी ने अपनी उदासे की वजा उसे बताई और अपने घर जाने के लिए छोट देने की पिंती करने लगी तुम चली जाओगी तो मेरा दिल तूट जाएगा ब्यूटी राक्षस ने कहा मगर मैं तुम्हें रोते हुए भी नहीं देख सकता राक्षस ने आगे कहा तुम कल तुम्हारे घर जा सकती हो शक्रिया राक्षस जी ब्यूटी ने कहा मगर मैं तुम्हारा दिल नहीं तोड़ूंगी एक हाफ़ते में मैं वापस आ जाऊंगी राक्षस बहुत उलजन में था उसे डर था कि अब वो ब्यूटी को हमेशा खिलिए खो देगा ये अंगूठी पहन लो उदासी भरे लहसे में उसने कहा अगर तुम वापस आना चाहोगी तो इस अंगूठी को निकाल कर अपने टेबल पर रख देना अर आब अलविदा मेरी ब्यूटी उस रात ब्यूटी ने आएने में देखकर ये इच्छा साहिर की कि वो कल सुबा अपने पिता की जोबडी में जगे और ब्यूटी की इच्छा पूरी हो गई उसकी अगली सुबा अपने पिता की जोबडी में ही हुई जैसे हैं पिता ने लाटली बेटी को देखा उनकी तबियत में सुधार आने लगी ब्यूटी को पता ही नहीं चला कि एक हफ़ता कैसे कुजर गया हाला कि उसके पिता अप काफी हद तक ठीक हो चुके थे फिर भी ब्यूटी ने उन्हें अपनी निर्दई बेहनों के भरों से चोड़ना उचित नहीं समझा मैं एक हफ़ते और रुख जाती हूँ ब्यूटी ने कहा और ये सुनकर उसके पिता खुशी से मुस्कुरा उठे अभी मुश्कल से एक दो दिन ही पीते थे कि ब्यूटी ने एक सपना देखा कि राक्षस महल के बगीचे में सफेद गुलाब की जाड़ियों के पास गास में पड़ा हुआ दुख से बोल रहा है ओ ब्यूटी तुमने कहा था तुम लोट कर होगी मैं तुम्हारे बगहर मर जाओंगा इस सपने ने ब्यूटी को चगा दिया बिचारे राक्षस की हालत के बारे में सोचकर वो परिशान हो गई उसने बिस्तर से उठकर उस जादोई अंगुठी को अपने टेबल पर रखा और फिर वो सो गई जब वो सुबा चगी तो वो बीस्ट के महल वाले अपने कमरे में थी ब्यूटी जानती थी कि शाम होने से पहले राक्षस उससे मिलने नहीं आएगा और आज का दिन था कि बीतने का नाम ही नहीं ले रहा था आखिरकार किसी तरह शाम होई मगर राक्षस नहीं आया बिचारी ब्यूटी उदास हो गई अचानक उसके दिमाग में एक विचार आया कहीं उसका सपना सच तो नहीं था कहीं ऐसा तो नहीं कि राक्षस गुलाब की जारियों में गिरा पड़ा हो ब्यूटी रात के अंधेरे में महल के बगीचे की तरफ दोर पड़ी और भागते भागते गुलाब की जारियों के पास पहुँची वहां एक जारी के बीचों बीच घास पर राक्षस पड़ा हुआ था ब्यूटी उसके पास घुटनों के बल बैट गई और अपना हाथ उसके सर पर रखा जैसे ही ब्यूटी के हाथ का स्पर्श मिला राक्षस ने अपनी आखे खोली मैं तुम्हारे बगैर नहीं जी सकता ब्यूटी राक्षस ने कहा इसलिए मैं खुद को खाप्म कर रहा हूँ मैंने तुम्हें पिर से देख लिया है अब मैं चैन से मर सकता हूँ ओ राक्षस जी मैं तुम्हें मरता हुआ नहीं देख सकती ब्यूटी ने कहा तुम्हें जिन्दा रहना होगा मैं तमसे प्यार करती हूँ मेरा यकीन करो तुम बहुत तयालू हो जब ब्यूटी ने ये शब्द कहे तो उसने अपने हाथों में अपना मूझ छपा लिया और वर रोने लगी जब उसने फिर से सर उठा कर देखा तो राक्षस कायब हो चुका था और उसकी जगाए खूब सूरत सा राजकुमार खड़ा था और उसने खुद को आजाद कराने के लिए ब्यूटी का शुक्रिया अदा किया क्या मतलब है तुमारा ब्यूटी ने पूछा मुझे मेरा राक्षस जाहिए मेरा प्यारा राक्षस और कोई नहीं तब राजकुमार ने उसे समझाया एक दुष्ट परी ने मुझे श्राप दिया कि मैं राक्षस बनके रहूँगा और साथ ही बेवकूफ और बदसूरत दिखूँगा उसने उसे बताया फिर राजकुमार ने ब्यूटी को चूम लिया और उसे लेकर महल की और चल पड़ा तभी एक अच्छी बड़ी ब्यूटी के पिता को लेकर वहाँ प्रकट हो गई ब्यूटी ने राजकुमार से विवा कर लिया और अपने पिता और पती के साथ खुशी से चीवन गजाने लगी सिंड्रेला एक बार एक बहुत अमिर आदमी था उसकी पत्नी शादी के कुछी सालो बाद भगवान को प्यारी हो गई और पीछे चोड़ गई एक प्यारी सी ननी सी बच्ची कुछ सालो बाद उस अमिर आदमी ने फिर से शादी की पर उसकी दूसरी पत्नी बहुत ही लालची और घमंडी थी वो अपनी दो नक्चडी बेटियों के अलावा किसी इसे प्यार नहीं करती थी दोनों बेटियों को सिंड्रेला से बहुत इर्शा होती थी बहुत जल सौतेली मा और सौतेली बहनों ने पूरे घर पर कबजा कर लिया और उस नन्ही सी बच्ची को घर का नौकर बना दिया वो बरतन माचती जाडू पोछा करती बेचारी सूरज निकलने से पहले जाग जाती और जमी पर गीरी कोईले की राख इकटा करती जिसके वज़े से उसके कपड़े हमेशा मैले रहते वो घर से बार ताड़ पत्री से बनी जोपडी में रहती और सूखे गास के उपर सो जाती सर्दियों के समय जोपडी की छट से बर्फ अंदर आ जाती और पूरी जोपडी पर बर्फ की सफेद परत जमा हो जाती इस भीशन सर्दी से बचने के लिए वो रसोई घर में जलते हुए कोईले के सामने सो जाती कोईले की राक सारी रात उस पर उड़ती और उसके सारे कपड़े मेले हो जाते इसी वज़े से उसकी दोनों बेहने उसे सिंड्रेला कहकर पुकारती सिंड्रेला यानि कोईले की राक लगे कपड़ो वाली असल में दोनों सोतेली बेने सिंड्रेला से इसलिए जलती थी क्योंकि सारा दिन घर में मज़दूरी करने के बाद इतने मैले कपड़े पहनने के बावजूद सिंड्रेला उन दोनों से कहीं ज्यादा खूबसूरत थी एक दिन राजा के बेटे ने महल में दावत बुलाई उसने राज्य के सारे प्रभावशली लोगों को दावत में आने का आमंत्रन भेजा सिंड्रेला की सौतेली मा और बहनों को भी नियोता भेजा गया दोनों नक्चडी बेहने दावत में जाने की तैयारी करने लगी नए कपड़े सिलवाय जाने लगे, नए गैने बनवाय जाने लगे इन सारे कामों की जिम्मेदारी उन्होंने सिंड्रेला को दे दी उन रेशम के कपड़ों पर सिंड्रेला जरी लगाती, उन्हें ध्यान से धोकर इस्तरी करती मैं दावत में लाल सरी वाली ड्रेस पहनूंगी बड़ी बेहन खुश होकर बोली, और छोटी ने कहा मैं वो सुनेरे रंकर ड्रेस पहनूंगी और साथ में ये कीमती हीरो के जेवर बहुत जचेंगे मेरे ड्रेस के साथ बाल सवारने के लिए सबसे महंगे नाई बुलाए गए नकली बाल लगवाए गए शहर की सबसे महंगी दुकानों से दर्जियों को कपड़े सीने बुलाए गया चहरा चमकाने के लिए खूब महंगे लाली पाउडर मंगवाए गए जब सिन्डेला उन्हें तैयार करने लगी तो बड़ी बहन ने उसे नीचा दिखाते हुए पूछा तुम नहीं जाना चाहती दावत में? ओ, पर तुम कैसे जा सकती हो? सिन्डेला की जगा कोई और होता तो ऐसी बाते सुनकर उन लड़कियों के बाल बिगार देती पर सिन्डेला एक बहुत नेक दिल की लड़की थी उसने ऐसा नहीं किया दोनों सौतेली बहने दावत में अच्छी दिखे उसकी उसने पूरी कोशिश की दावत वाले दिन सौतेली बहने अपने कमरे में आईने के सामने घंटों तक अपने आपको देखती रहती और खुद की प्रशंचा करती रहती आखिरकार दावत पर जाने का समय नस्दिक आ गया वो दोनों अपनी बग्गी में बैट कर खुशी खुशी निकल पड़ी राजा के महल की ओर सिंड्रेला आखों में उदासी लिए उनको जाते हुए देखती रहे वो बेचारी फिर से रसोई घर में चलते हुए कोईले के पास जाकर बैठ गई अकेले पन का दुख सिंड्रेला से बरदाश नहीं हो रहा था वो रोने लगी अचानक एक आवाज आई और एक परी खिड़की से रसोई घर में दाखिल हुई उसकी आखे चमकदार थी और उसे पंक भी लगे थे उसके पास एक जादूई छड़ी थी उसने सिंड्रेला से उसकी उदासी का कारण पूछा काश मैं भी सिंड्रेला इतना बोलके जोर जोर से रोने लगी क्या तुम भी उसी दावत में जाना चाहती हो तो तुम जरूर चाहोगे मैं तुम्हारी मा की दोस्त हूँ और परियों की नगरी से तुम से मिलने आई हूँ, तुम चिंता मत करो और अब रोना बन करो और बगीचे से एक बड़ा सुनेरा कद्दू लेकर आओ सिंड्रेला हाथ में लाल्टेन लेकर बगीचे के बीच गई और लाल्टेन की रोशनी से कद्दू ढूणने लगी उसने बगीचे का सबसे बड़ा और अच्छा कद्दू चुना और उस कद्दू को परी के पास लेकर आई परी ने अपनी जेब से एक चांदी की छुरी निकाली, उसने कद्दू को अंदर से खोकला कर दिया और कद्दू का बाहरी इसा रास्ते पर रखा अब उसने उस कद्दू पर अपनी जादूई चड़ी गुमाई चड़ी गुमा थी कद्दू एक आलिशान बग्गी में बदल गया सिंड्रेला ने अपनी जिन्देगी में काफी बग्गियां देखी थी उसकी सोतेली बेहने जिस आलिशान बग्गी में बैटकर दावत में गई थी वोग बग्गी भी उसने देखी थी मगर इतनी आकरशक बग्गी उसने कभी नहीं देखी थी सोने की बनी बग्गी और आकार कद्दू जैसा फिर परी ने उसे घर के अंदर से चूहे पकडने का पिंजरा लाने को कहा जैसे ही सिंड्रेला पिंजरा लाने को गई उसने देखा पिंजरे में छेज जिन्दा चूहे हैं परी ने उससे पिंजरे का दरवाजा खोलने को कहा जैसे ही चुहे पिंजरे से बाहर निकल कर दोडने लगे परी ने उन पर भी जादूई छडी गुमाई सिंड्रेला ये देख कर चौक गई चुहे एक एक करके ताकतवर घोडों में बदल गए थोड़ी ही देर में घोडे बग्गी से जुड़ गए छे आकरशक घोडे जिनका रंग चमकदार था और रेश्मी बाल थे हमें एक बग्गी चलाने वाला भी चाहिया होगा परी ने सिंड्रेला से कहा जिसके जवाब में सिंड्रेला ने कहा चुहा पकरने वाला एक पिंजरा और चोपड़ी में भी है मैं देखकर आओ अगर उसमें भी कोई चुहा हो तो हम उसे बग्गी चलाने वाले में बदल सकते हैं सिंड्रेला पिंजरा लेकर बाहर आई और पिंजरे में उसे मिला एक छोटा लेकिन मोटा चुहा जिसकी बड़ी-बड़ी मूचे थी परी ने उसे एक मोजीले मोटे आदमी में बदल दिया इस आदमी के मूचे बड़ी प्यारी और आकर शक्ती परी ने सिंड्रेला से कहा एक बार फिर से बगीचे में जाओ जिस बरतन से तुम पौधों को पानी देती हो उसके पास तुम्हें छे चिपकलिया मिलेगी उसे मेरे पास ले आ जैसे ही सिंड्रेला उन चिपकलियों को परी के पास लाई परी ने उन्हें छे सिपाहियों में बदल दिया वो बगी के पीछे जाकर खड़े हो गए भाला पकड़कर ऐसी निग्रानी करने लगे जैसे पूरी जिन्दगी यही काम करते आये हो इसके बाद परी ने सिंड्रेला से पूछा क्या अब तुम खुश हो? हाँ, मैं बहुत खुश हो सिंड्रेला ने कहा पर मैं इन गंदे कपड़ों में दावत पर कैसे जा सकती हो? परी ने जादूई छड़ी से सिंड्रेला को छुआ और सिंड्रेला के कपड़े भारतिय रिशम से बने बेहत खूब सुरत लिबास में बदल गए जिन पर दो हंसो का चित्र था पूरे लिबास में कीमती मूतियों की चमक थी चांदनी रात में लिबास खूब चमक रहा था सिंड्रेला के सर पर फूलों और हीरों से बना एक मुकुट सच गया और उंगलियों में बेश कीमती हीरे और सोने से बनी अभूठी सच गई फिर परी ने सिंड्रेला के पुराने फटे चपलों को काच से बने अती आकरशक जूतों में बदल दिया जैसे ही सिंड्रेला अपनी बग्गी में बैटकर महल की ओर जाने लगी परी ने उससे कहा याद रहे आदी रात होने से पहली तुम्हें वापस आना होगा अगर तुम एक शंड भी जादा रुकी तो बग्गी फिर से कद्दू बन जाएगी घोडे और बग्गी चलाने वाला फिर से चूहे बन जाएगे और सारे सिपाही छिपकली और कपड़ी वही पुराने सिंड्रेला ने वादा किया कि वो रात बारा बजे से पहले दावत से निकल जाएगी इसके बाद वो खुशी खुशी बग्गी में बैटकर महल की ओर रवाना हो गई जैसे ही सिंड्रेला ने बग्गी से बाहर कदम रखा राजा और राजकुमार सिंड्रेला की खूपसूर्ती देखकर स्थब्द रहे गए लोगों ने सिंड्रेला को देखकर नाचना बंद कर दिया कलाकारों ने संगीत बजाना छोड़ दिया सबकी नजरे सिंड्रेला की खूपसूर्ती को देखकर चौंक गई थी राजकुमार ने सिंड्रेला के साथ डांस करने का प्रस्ताव रखा जिसे सिंड्रेला ने स्विकार किया कलाकार फिर से अपनी धुन बजाने लगे पर इस बार उनकी धुन पहले से ज्यादा मीठी और सोरिली थी महराज, महरानी और दावत में मौझूद सारे लोग सिंड्रेला की खुबसूर्ती की तारीफ करने लगे और वो ये सोचने लगे आखिर ये लड़की है कौन राजकुमार की नजर सिंड्रेला पर से हट नहीं रही थी दोनों एक दुसरेक में इस कदर खोचुके थे के सिंड्रेला को समय का होशी नहीं रहा जैसे ही गड़ी में बारा बजने वाले थे सिंड्रेला ने डर कर एक हिरन की धरा महल से बाहर दोड लगाई राजकुमार ने भी उसके पीछे दोड लगाई मगर उसे पकड न पाया महल की सीड्यों से नीचे दोडते वक्त सिंड्रेला के पाउं से एक जूता निकल गया राजकुमार ने वो जूता उठा कर अपने पास रख लिया महल के द्वारपालों से पूछा गया कि क्या उन्होंने किसी राजकुमारी को बाहर निकलते हुए देखा द्वारपालों ने कहा कि उन्होंने किसी राजकुमारी को नहीं देखा उन्होंने सिर्फ एक मैले कपडों में एक लड़की को यहां से जाते हुए देखा जो शायद कोई दासी होगी जब सौतेली बेने दावत से गर वापस लोटी तो उन्होंने सिंडेला से कहा कि राजकुमार दावत में आई उस अंजान लड़की को अपना दिल दे बैठे हैं वो लड़की अचानक ही दावत से गायब हो गई लेकिन बेचारा राजकुमार अपने हाथ लगे उस लड़की के जूतों को बहुत देर तक तकता रहा राजकुमार ने हुक्म किया कि उस जूते को रेशम की गद्दी पर रखा जाए और राज्य के सभी घरों में ले जाया जाए और साथ ही ये ऐलान किया जाए कि जिस लड़की के पाव के नाप का ये जूता होगा उस लड़की के साथ राजकुमार शादी करेंगे राज्य की हर कुमारी लड़कियों को जूता पहन कर देखना था शुरुआद राजकुमारियों को जूता पहनाने से हुई सोतेली बेहनों की भी बारी आई राजकुमार का सिपाई जूतों का नाप लेने घर पहुचा पहले बड़ी बेहन ने जूता पहनने की कोशिश की उसने बड़ा जोर लगाया पर जूता उसके लिए बहुत छोटा था बड़ी बहन के मन में राजकुमार से शादी करने का लालच इतना था कि उसने पाउँ छोटा करने के लिए अपने पाउँ की उंगलियां काट दी ऐसा करने से पाउँ आसानी से जूतों में चला गया पर सिपाई ने खून देखते ही उसकी चोरी पकड़ ली और उसे नामन्जूर कर दिया फिर छोटी बहन को जूता पहनाया गया पर उसकी एडियां बहुत बड़ी थी उसने भी चाकु से अपनी एडियों को काट डाला ताकि जूता उसके नापका हो जाए पर जब उसने जूता पहन कर चलने की कोशिश की तब राज़कुमर के सिपाई को उस पर शक हुआ और उसकी भी चोरी पकड़ी गई सिंड्रेला हस्ते हस्ते बोली क्या मैं भी ये जूता पहन कर देख सकती हूँ? सौतेली बेहनों के लाख मना करने पर भी महल से आये सिपाई ने सिंड्रेला को जूता पहनने का आगरह किया जैसे ही सिंड्रेला ने अंदर पाऊं डाला जूता उसके पाऊं पर ऐसा चड़ा जैसे मोम का बना हो बिलकुल उसी के नापका फिर सिंड्रेला ने अपनी जेब से दूसरा जूता भी निकाला और दूसरे पाऊं में पहन लिया उसी वक्त उसे वो परी दिखाए दी और उस परी ने अपनी जादूई छड़ी से सिंड्रेला के कपड़ों को इतने खूब सूरत कपड़ों में बदल दिया जो कभी किसी ने देखे न हो सौतेली बहनों ने तुरंट पहचान लिया कि दावत में आई वो खूब सुरत लड़की और कोई नहीं सिंड्रेला ही थी उन्होंने सिंड्रेला के पाओ पकड़ कर अपने बुरे बरताओ की माफी मांगी सिंड्रेला ने उन्हें चूम कर कहा कि वो उन्हें तब ही माफ करेगी जब वो उसे भी अपनी बहन मानेंगी सौतेली बहनों ने वादा किया कि आज से वो उसे सगी बहन का ही सम्मान देंगे सिंड्रेला को राजकुमर के पास लाया गया राजकुमार को वो पहले से भी ज्यादा खूबसूरत लगी कुछी दिनों बाद उनकी शादी हो गई सिंड्रेला जितनी खूबसूरत थी उतनी ही नेक दिल भी थी उसने अपनी बैनों के लिए बहुत अच्छे पती ढूंडे जो अमीर भी थे और अच्छे भी और फिर सिंड्रेला और राजकुमार हमेशा साथ साथ खुश रहे सोती हुई राजकुमारी बहुत साल पहले एक राजा और एक रानी थे जो बहुत निराश थे उनकी शादी को बहुत साल हो गए थे पर उनका बच्चा नहीं था उन्होंने हार मान ली थी जगा बहुत खुशी फैल गई थी। क्रिस्मस समारों में कोई कमी नहीं थी। राजा और रानी ने एक परी के अलावा सभी परीयों को अमंत्रित किया था। वहाँ तेरा परीयां उपस्तित थी। पर उन्होंने सिर्फ 12 परियों को ही आमंत्रित किया था परंतु किसी के ध्यान में नहीं आया कि वहां 13 परियां उपस्तित थी एक वृद्ध परी थी जो किसी को पसंद नहीं थी क्योंकि बाकी सभी युवां और सुन्दर थी इसलिए कोई उन्हें बुलाता भी नहीं था क्रिस्मस के समारों में 13 परी बहुत गुसे में और हद से ज्यादा मेकप लगा कर आई थी क्योंकि उसे नजर अंदास किया गया था वृद्ध परी को गुसे में देखकर युवां परी ने अपने आपको छुपा लिया जिससे वृद्ध परी ने जो नुकसान सोचा था उसका सामना कर सके और समारों अच्छा बने फिर परीयां राजकुमारी को तौफा देने लगी पहली परी ने सुन्दरता दी दूसरी ने इंसानियत तीसरी ने तेजस्विता चौथी ने उसे अतिसुन्दर डानसर बनाया पाच्वी ने उसे सुरीली आवाज दी छटी ने उसे सारे म्यूजिकल इंस्ट्रुमेंट्स बजाने की कला दी इन सब ने बहुत कुछ दिया उसके बाद वृद्ध परी की बारी आई और वो गुस्से में राचकुमारी के पालने के पास आई और गुस्से में राचकुमारी को कहा उसके जीवन के पंदरवे साल में उसकी उंगली चर्खे में आ जाएगी और वो मृत्यू को प्राप करेगी उसके बाद वो मुड़ी और उस भयानक माहौल से चली गई क्योंकि सब उससे गुसा थे और उसे कोसने लगे ये देखते हुए युवा परी चाहां छिपी थी वहां से बाहर आई चिंता मत करो ये सच है आपकी बेटी मरेगी नहीं मैं कोई परी की इच्छा को नाकाम नहीं कर सकती परन्तु आपकी बेटी नहीं मरेगी वो नीन में चली जाएगी जोकी सौ साल तक रहेगी और उसके बाद एक राजकुमार आकर उसे जगाएगा और व्रत परी का श्राप पूरा हो जाएगा राजा ने खुद की बेटी का जीवन चर्खों से बचाने के लिए उसी वक्त आदेश दिया कि राजक के सभी घूमने वाले चक्र और चर्खों को जला दिया जाए सभी परियों के आशिरवाद सच होने लगे लड़की सुन्दर, दयालू, टेजस्वी होने लगी चुपन चुपाई खेल रही थी जब उसके चुपने की बारी आई तो वो दूर तैखाने में जाके चुप गई जो बहुत साल पहले बनाया हुआ था वहाँ उपर एक छोटे कम्रे में पहुँच गई और वहाँ जाकर देखा तो एक वृद्ध स्त्री चर्खे के पास बैठी थी और चर्खे के गूमने के साथ धागों के टुकडे जुड रहे थे ये क्या कर रहे हो आप? मैं चर्खा चला रही हूँ स्त्री ने राजा का आदेश सुना नहीं था के सभी चर्खे तोड कर गार दिये जाए और ये लड़की कौन थी ये भी पता नहीं था कभी तो मैं टुकडों में से लीनन कात्ती हूँ कभी भेड की चमडी में से रूई कात्ती हूँ कभी तो मैं स्त्रियों के लिए सुनेरे रंग के धागों में से वस्त्र भी बनाती हूँ क्या ये कठिन काम है? हाँ हाँ, थोड़ा बहुत मैं कुशिश करूँ? हाँ, जरूर स्त्री ने राजकुमारी को चर्खे के पास बैठने दिया और चर्खे की सुई की नोग राजकुमारी की उंगली में लगी और वो बेहोश हो गई व्रिद्ध परी का श्राप सच हुआ व्रिद्ध स्त्री मदद के लिए चिल्लाने लगी और रोने लगी और लोग किले के कोने कोने से दोड़ कर आ रहे थे सब ने पानी छिड़क कर राजकुमारी को जगाने का प्रयत न किया पर कुछ काम ना आया ये बात पता चलते ही राजा ने आदेश दिया कि राजकुमारी को उसके मुलायम बेड़ पर सोने की रजाई उढ़ा कर सुलाया जाए जब तक सौ साल पुरे न हो जिस युवा परी ने राजकुमारी का जीवन बचाया था उसे इस बात की खबर होते ही वो उसी वक छे ड्रेगन के रत में बैटकर राजा के महल के पास एक घंटे में पहुँच गई महल में से गुजरते हुए उसने राजा और रानी के अलावा सभी को बेहोश कर दिया नेता, सेनापती, सैनिक, नौकर, सेवक, रखवाल, द्वारपाल सभी को तैखाने के बाहर की आग भी बुझ गई और फूल भी मुर्जा गय और राजा और रानी राजकुमारी को दुलार करके दुखी होकर महल को छोड़ कर हमेशा हमेशा के लिए चले गए एक घंटे में पेड की डालियों ने महल को चारो तरफ से जकड लिया कि कोई अंदर सुई हुई राजकुमारी को परेशान न करे महल का सबसे उपर का हिस्सा हरे पेड के कारण कभी कबार दिखता परी ने अपना काम अच्छी तरह से किया निन्यानवे गर्मियां निन्यानवे सर्दियां और बरसात बीद गए एक दिन एक राजकुमार जंगल में शिकार करने के लिए निकला उसने महल का नजारा देखा उसने अपने सैनिक से उसके विशे में पूछा एक ने कहा कि वो महल भूतों का था उसके बाद एक दूसरे वृद्ध ने कहा माननिय राजकुमार आज से 50 साल पहले मेरे पिता को मेरे दादा ने कहा यहाँ जंगल में एक बड़ा महल है और वहाँ दुनिया की सबसे सुन्दर राजकुमारी ने जन में लिया था कोई दुरगटना के कारण वो अंदर सो रही है जिसे मात्र कोई राजकुमार ही जगा सकता है राजकुमार का दिल ये सुनकर और जोर से धड़कने लगा उसे सत जानने की इच्छा हो गई उसने महल की तरफ प्रस्थान किया और पेड और डालियां काट कर अंदर गया जैसे ही उसने डालियों को हाथ लगाया जिसए वह अपने घोडे के साथ टैंधके अंदर आगे में चलने लगा उसने एक बहुत ही विचित्र नजारा देखा उसने वहाँ बहुत सारे घोडे और इनसान देखे पहले जब वह तैंधकहने से गुजरा जहां गोडे और इंसान थे उससे पहले लगा कि सब मर गए है पर बाद में उससे लगा कि वो सो रहे है और शांती से नींद में सांस ले रहे है अंत में वो राजकुमारी के कमरे में आया सुन्दर हलकी रोशनी में रेशम के बेड पर राजकुमारी नीद में थी राजकुमार बेड के पास पहुँचा और राजकुमारी के चेहरे की तरफ बैठ गया राजकुमारी की उंगलियां आराम दायक स्थिती में एक छोटे पपी पर थी जो राजकुमारी की गोदी में सोया हुआ था राजकुमारी के होट हस रहे थे उसने एक सुन्दर सपने में राजकुमारी को सोते देखा और रंत में राजकुमार ने नस्दीक जाकर राजकुमारी के माथे को प्रेम से चूमा और अब राजकुमारी की नींद पुरी हो गई और उसके होट के स्पर्श से राजकुमारी जाग गई और श्राप पूरा हुआ मैं आपकी सालू से रहा देख रही थी वो दोनों जहां जहां से गुजरे आस पास के सभी लोग जाग गए पूरा महल फिर से जगमगाने लगा और सब अपने काम में लग गए राजकुमार और राजकुमारी एक भव्य कमरे में आये जहां स्वादिष्ट भूजन तयार था राजकुमार और राजकुमारी गहरे प्यार में डूबने लगे और अंत में उन्होंने शादी कर ली और फिर से त्योहर का माहौल छा गया और सब संगीत मैं हो गया रंपल स्टिल्सकिन एक समय की बात है एक गाउं में बहुत करीब बुनकर रहता था और उसकी एक बहुत खुबसूरत बेटी थी उसकी बेटी उसकी आखों का तारा थी वो हमेशा कहता था कि उसकी बेटी किसी राजकुमारी से कम नहीं एक दिन जब राजा अपने गोड़े पर बैटकर सवारी कर रहा था उसने देखा एक लड़की नदी किनारे कपड़े दो रहे थी वाह कितनी खुबसूरत लड़की है ये राजा ने अपने मन में सोचा फिर उस लड़की से पूछा तुमारा नाम क्या है? इससे पहले कि लड़की कुछ कहे उसके पिता ने उत्तर दिया आपको जान के खुशी होगी राजा जी वो मेरी बेटी है मेरी बेटी जितनी अच्छी लड़की आपने कहीं नहीं देखी होगी राजा ने उन दोनों बाप बेटी को बड़े उत्त सहा के साथ देखा अपने शानदार घोड़े पर बैठ कर सच मुझ आपकी बेटी बहुत खुबसूरत है राजा ने जवाब दिया बुनकर के चाती गल्व से चौड़ी होगी ये बात तो बिलकुल सच है लेकिन उसकी काभियत उसके चेहरे की संदरता से कहीं ज्यादा विशेश है बुनकर ने कहा तुम क्या कहना चाते हो राजा ने आश्चरी से पूछा दरसल वो दरसल वो मेरी बेटी वो दरसल बुनकर कोई गुण सोचने की कोशिश करने लगा जिससे सुनकर राजा प्रभावित हो जाय उसकी आखे राजा की आखों से मिली और उसने अपनी नज़र नीची कर ले अचानक उसने देखा कि कुछ मुर्गिया सुखी घास के आसपस दाना चुग रहे है याद आया दरसल वो मेरी बेटी सुखी घास में से सोना बुन सकती है बुनकर ने बड़े ही आत्मविश्वास के साथ राजा से ये कहा पर पिता जे उसने बोलने की कोशिश की क्योंकि उसे अपने पिता का ये जूट बिलकुल पसंद नहीं आया तब तो ये अनोखी लड़की है राजा खुश हो कर मुस्कुराते हुए बोला अगर तुमारी उंगलिया सचमुच सूखी घास को सोने में बदल सकती है तो तुमारी जगा मेरे महल में है आओ, मेरे साथ मैं देखना चाता हूँ कि क्या ये सच है राजा की बात मानने के अलावा उस लड़की के पास कोई और चारा नहीं था राजा के साथ घोडे पर सवार होकर वो लड़की महल चली गई जब वे महल पहुँचे राजा उसे अंधिरी कोठरी में ले गया जो सूखी घास से भरी हुई थी कोठरी के बीचों बीच एक चर्खा रखा था राजा ने कहा कल सूरज उगने से पहले तुम्हें इस सूखी घास को सोने में बदलना होगा अगर तुम इस काम में नाकाम रही और तुम्हारे पिता ने मुझसे जूट बोला है तो तुम्हें मृत्यू डंड मिलेगा काल कोठरी का दर्वाजा बंध होने की आवाज जब लड़की की कानों पर पड़ी तो वो इतनी डर गई कि वो रोने लगी अचानक उसने देखा एक बोना सा आदमी उसके सामने खड़ा था क्यों रो रही हो उसने पूछा मैं बहुत दुखी हूँ वो रोते हुए बोली राचा ने मुझसे कहा है मेरे गली का हार लड़की ने बोला बोने ने वो हार अपने हाथों में लिया और चर्खे पर बैठ गया कुछी समय में उसने सारी सूखी घास को बुनकर उसे सोने के धागों में बदल दिया सुबे सुरज उकते ही राजा कोठरी के पास आया और उसने कोठरी का दर्वाजा खुला अपने आसपास इतना सोना देखकर राजा बेहत खुश हुआ राजा का लालच यही नहीं थमा अपने सिपाईयों के भरन पोशन के लिए उसे और भी बहुत सारा सोना चाहिए था वो सैनिक जिनोंने उसके राजजे को दुश्मनों से बचा कर रखा था वो बुनकर की बेटी को एक बहुत बड़े अंधेरे कमरे में ले कर गया और उससे कहा सारी सूखी घास को सुबह तक सोने में बदल दो उस रात लड़की फिर से रोने लगे क्योंकि उसे पता था कि ये उससे नहीं हो पाएगा पर वो बौना आदमी फिर से उसके सामने आ गया और उसने फिर से पूछा अगर मैं तुमारे लिए फिर से सारी सूखी घास को बुनकर सोना बना दू तो मुझे क्या मिलेगा मेरी कमर का ये पट्टा मैं तुम्हें दे सकती हूँ उसने कहा उस बौने आदमी ने वो पट्टा हाथ में लिया और फिर से चर्खा घुमाने लगा और जल्दी ही एक के बाद एक सोने के धागों से बड़े बड़े गोले बनते गए जल्दी ही सारी सूखी घास सोने में बदल गई ये देखकर राजा खुशी से फूला नहीं समाया उसे पता था अगर वो थोड़ा और सोना जमा कर लेगा तो उसके राज्जी में फिर से खुशाली लोटाएगी इसलिए उसने महल के सबसे बड़े कमरे को सूखी घास से भर दिया और उस लड़की को अंदर छोड़ दिया अगर तुमने ये सारी घास सुबह तक बुनली तो मैं तुम्हें अपनी रानी बनाऊंगा और उसके बाद तुम्हें कभी फिर से सूखी घास सोने में नहीं बदलनी पड़ेगी जब वो लड़की अकेली थी वो मौना आदमी उसके सामने आया और बोला सूखी घास को बुनने के बदले में इस बार मुझे क्या मिलेगा मेरे पास तुम्हें तेने के लिए कुछ नहीं बचा उसने जवाब दिया तो तुम्हें मुझे एक वादा करना होगा कि जब तुम रानी बनोगी तब तुम अपना पहला बच्चा मुझे दे दोगी बोने आदमी ने कहा लड़की ने सोचा कि वो वक्त आने से पहले बहुत कुछ बदल गया होगा इसलिए उसने उस आदमी की बात मान ली और उससे वादा कर दिया जब राजा सुभे वापस आया तब उसने पूरा कमरा सोने से भरा हुआ पाया अरे वाह बुनकर की बेटी तुमने तीन रातों में मुझे इतना सुना दिया है जितना किसी राजा के पास नहीं होगा तुम जितनी खूबसुरत हो उतनी ही अनोखी भी क्या तुम मेरी रानी बनना पसंद करोगी इस तरह बुनकर की बेटी, जिसे राजा बहुत पसंद था, वो उसकी पत्नी बन गई कुछ समय बाद उसने एक बेटी को जन्म दिया वो बौने आदमी को दिया हुआ वादा पूरी तरह भूल चुकी थी अचानक एक दिन वो रानी की कमरे में आया और बोला वादा निबाओ, बच्चा दे दो रानी बहुत दुखी हो गए, वो बौने आदमी के सामने गड़ गड़ाने लगी कि चाहे जो भी हो, उसकी सारी दौलत ले ले, पर उसके बेटे को ना ले जाए बौने आदमी ने कहा तुमारी आखों में तुमारे बेटे की जुदाई का दुख देखकर मैं तुमें उसे बचाने का एक मौका देता हूँ तुमारे पास तीन दिन है, अगर तुमने मेरे नाम का सही अंदाजा लगा लिया, तो तुम अपने बेटे को अपने पास रख सकती हो रानी सारी राद जाकती रही वो सारे नाम याद करने की कोशिश करने लगी जो उसने आज तक सुने थे जब वो बौना आदमी अगले दिन वापस आया उसने नाम लेने की शुरवात की डेविड, एलविन, फ्रेंसिस पर हर नाम सुनने के बाद वो एक ही बात कहता अगले दिन रानी ने महल की सारे किताबे पढ़ ली और सारे पेचीदे नाम याद कर लिये उसने बौने से पूछा तुम्हारा नाम जौन है? जौनी? या मैथ्यू? पर वो हमेशा एक ही बात दोहराता तीसरे दिन उसने सिपाईयों को कौन-कौन से नाम से बुलाते हैं कुछ देर बात एक सिपाही आया और बोला रानी साहिबा, मैं कोई नया नाम तो अब तक नहीं जान पाया मगर दूर परबत पर जो जंगल है जहां सिर्फ जंगली जानवर रहते है वहां मैंने एक बौने आदमी को आग के एरद-गिरद नाचते गाते हुए देखा कभी कोई नहीं पाएगा ये जान कभी कोई नहीं पाएगा ये जान के रंपल स्टिलस्किन है मेरा नाम नाम सुनकर रानी के खुशी की ठिकाना नहीं रहा जब रात को बौना आदमी फिर से आया तो रानी ने उससे पहले पूछा क्या तुम्हारा नाम अलबर्ट है? नहीं क्या तुम्हारा नाम रॉनी है? नहीं, नहीं तो क्या तुम्हारा नाम रंपल सी स्किन है? धत तरी की, यहीं तो है, यहीं तो है वो चिला कर महल से बाहर इस तरह भागा कि वो दो हिस्सों में बढ़ गया